नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप तादू याजो से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। भारत ने एकीकृत भुगतान इंटरफेस यूपीआई को संयुक्त अरब अमीरात के इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म आईपीपी से जोड़ने के समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। शिक्षा और कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर निःशुल्क ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट आज शाम पुरुष सिंगल्स के खिताबी मुकाबले में कार्लोस अल्कारेज का मुकाबला नोवाक जोकोविच से होगा। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में चल रही एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप में चार गुना चार सौ मीटर मिक्स रिले प्रतिस्पर्धा में भारतीय टीम ने स्वर्ण जीत लिया है। अब समाचार विस्तार से। भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच बैंकिंग क्षेत्र में दो महत्वपूर्ण समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए। बैंकिंग क्षेत्र में स्थानीय मुद्राओं के उपयोग से संबंधित दो समझौते किए गए। इसका उद्देश्य स्थानीय मुद्राओं के उपयोग को बढ़ावा देना और भुगतान तथा संदेश प्रणालियों को आपस में जोड़ने की सुविधा प्रदान करना है। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान के बीच प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता और बैठक हुई। इस दौरान व्यापार और निवेश, फिनटेक, ऊर्जा, पर्यावरणीय कार्यवाही, उच्च शिक्षा तथा लोगों के बीच संपर्क सहित व्यापक द्विपक्षीय सहयोग के क्षेत्रों पर विचार विमर्श किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास और सेंट्रल बैंक ऑफ यूएई के गवर्नर खालेद मोहम्मद बलमा ने आर्थिक सहयोग और निर्बाध सीमा पार लेन देन को बढ़ावा देने के लिए दो समझौते किए। पहला समझौता दोनों केंद्रीय बैंकों के भुगतान और संदेश प्रणाली के बीच सहयोग पर केंद्रित है। इसमें भारत की त्वरित भुगतान प्रणाली यूपीआई को संयुक्त अरब अमीरात के इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म के साथ जोड़ना और भारतीय रुपए कार्ड स्विच तथा यूएई कार्ड स्विच को जोड़ना शामिल है। इसका उद्देश्य दोनों देशों के बीच निर्बाध और कुशल सीमा पार धन हस्तांतरण, कार्ड लेन देन और वित्तीय संदेश की सुविधा प्रदान करना है। दूसरा समझौता सीमा पार लेन देन के लिए स्थानीय मुद्राओं, विशेष रूप से भारतीय रुपये और संयुक्त अरब अमीरात के दिरहाम के उपयोग को बढ़ावा देने पर केंद्रित है। स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली से निर्यातकों और आयातकों को अपनी संबंधित घरेलू मुद्राओं में चालान और लेन देन करने में मदद मिलेगी, जिससे रुपये और दिरहम के विदेशी मुद्रा बाजार को बढ़ावा मिलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने समझौते को दोनों देशों के बीच आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम बताया है। इससे दोनों देशों के बीच सीमा पार व्यावसायिक लेन देन को सुविधाजनक, सुरक्षित और लागत प्रभावी बनाने में मदद मिलेगी।
शिक्षा और कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने विश्व युवा कौशल दिवस के अवसर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर निःशुल्क ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम एआई फॉर इंडिया के दूसरे चरण की शुरुआत की। ये कार्यक्रम नौ भारतीय भाषाओं में तैयार किया गया है। इस अवसर पर श्री प्रधान ने भारतीय भाषाओं में प्रौद्योगिकी पाठ्यक्रमों का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि ये प्रौद्योगिकी शिक्षा में भाषा की बाधा को खत्म करने और देश की युवा शक्ति, विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में भविष्य को सुरक्षित करने की दिशा में एक अच्छी शुरुआत है। उन्होंने कहा कि भारत एक प्रौद्योगिकी अपनाने वाला देश है और भारत में डिजिटल भुगतान को अपनाने में सफलता इसका उदाहरण है। मौसम विभाग ने देश के उत्तर पश्चिमी हिस्सों में व्यापक वर्षा जारी रहने का अनुमान व्यक्त किया है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और पूर्वी राजस्थान में अगले तीन दिनों तक भारी वर्षा हो सकती है। पूर्वी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कल कुछ स्थानों पर बहुत भारी वर्षा की संभावना है। पूर्वी मध्य प्रदेश में अगले दो दिन तक और छत्तीसगढ़ में कल के लिए भारी वर्षा का अनुमान व्यक्त किया गया है। उधर पश्चिम भारत में कोंकण, गोवा और मध्य महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट वाले क्षेत्रों में भी अगले पाँच दिन तक छिटपुट रूप से भारी वर्षा की आशंका है। गुजरात में 18 और 19 जुलाई को तेज वर्षा के आसार है। दक्षिण भारत में तटीय कर्नाटक और तेलंगाना में 19 जुलाई तक हल्की से मध्यम वर्षा की संभावना है। तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, माहे और भीतरी कर्नाटक में भी 18 से 20 जुलाई तक मध्यम वर्षा हो सकती है। टमाटर की बढ़ती कीमतों के बीच केंद्र ने टमाटरों की कीमत में फिर से कटौती की है और अब इसकी बिक्री नब्बे रुपये के बजाय अस्सी रुपये प्रति किलो की दर से की जाएगी। उपभोक्ता कार्य, खाद्य तथा सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने कहा है कि देश के 500 से अधिक बिक्री केंद्रों की स्थिति का पूर्ण मूल्यांकन करने के बाद आज से टमाटर की बिक्री अस्सी रुपये प्रति किलो की दर से करने का निर्णय लिया गया। मंत्रालय ने बताया है कि दिल्ली, नोएडा, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, पटना, मुजफ्फरपुर और आरा में नेफेड और एनसीसीएफ के जरिए टमाटरों की बिक्री शुरू हो गई है। बाजार मूल्यों को ध्यान में रखते हुए कल से कुछ और शहरों में बिक्री शुरू की जाएगी। मंत्रालय के अनुसार सरकार की पहल के बाद टमाटरों के थोक मूल्य में कमी आई है और सरकार उपभोक्ताओं को राहत देने के लिए वचनबद्ध है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मंगलवार को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में भूमि सम्मान प्रदान करेंगी। ये पुरस्कार नौ राज्य सचिवों, अड़सठ जिलाधिकारियों और उनके टीम को प्रदान किया जाएगा। इन जिलों में भू अभिलेखों के पूर्ण डिजीकरण का लक्ष्य प्राप्त कर लिया गया है। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि ये उपलब्धि राज्य के राजस्व और पंजीकरण अधिकारियों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये पहला मौका है जब अधिकारियों को श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए भूमि सम्मान प्रदान किया जा रहा है। चालू वर्ष को भूमि सम्मान स्थापना वर्ष के रूप में भी मनाया जाना चाहिए।
भूमि सम्मान योजना विश्वास और साझेदारी पर आधारित केंद्र राज्य सहकारी संघवाद का उत्कृष्ट उदाहरण है। श्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि भू अभिलेखों के डिजीकरण और पंजीकरण से भूमि विवाद से जुड़े अदालती मुकदमों की संख्या कम होगी और मुकदमों के कारण लंबित परियोजनाओं से देश के सफल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी को हो रहा नुकसान भी कम होगा। ओपी राजभर के नेतृत्व वाली सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए में फिर से शामिल हो गई है। श्री राजभर की पार्टी समाजवादी पार्टी के पूर्व सहयोगी हैं। श्री राजभर ने गृह मंत्री अमित शाह से नई दिल्ली में मुलाकात की। श्री शाह ने ट्वीट पर श्री राजभर का एनडीए परिवार में स्वागत किया। उन्होंने कहा है कि श्री राजभर के शामिल होने से उत्तर प्रदेश में एनडीए की स्थिति मजबूत होगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार द्वारा गरीबों और वंचितों के कल्याण के लिए किए जा रहे प्रयासों को बल मिलेगा। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, पीएमओ, कार्मिक, लोक शिकायत, पेंशन, परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने आज कहा है कि चंद्रयान तीन के सफल प्रक्षेपण से अंतरिक्ष स्टार्टअप और अंतरिक्ष उद्यमियों को बढ़ावा मिलेगा। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नई दिल्ली में जी ट्वेंटी युवा उद्यमी गठबंधन शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 2020 में निजी भागीदारी के लिए अंतरिक्ष क्षेत्र को खोलने के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन से पिछले साल नवंबर में भारत का पहला निजी विक्रम सब ऑर्बिटल रॉकेट सफलतापूर्वक लॉन्च करके इतिहास रचा था। उन्होंने जी ट्वेंटी देशों के युवा वैज्ञानिकों और युवाओं से अंतरिक्ष उद्यमिता के नई एक नए युग की शुरुआत करने के लिए एक संयुक्त मिशन मोड में भी आकर्षक स्टार्टअप उद्यमियों के माध्यम से अंतरिक्ष संभावनाओं का पता लगाने का आह्वान किया। उन्होंने बताया कि भारत द्वारा अब तक लॉन्च किए गए 424 विदेशी उपग्रहों में से तीन सौ नवासी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के पिछले नौ वर्षों में लॉन्च किए गए थे। उन्होंने ये भी कहा कि जनवरी 2018 से अब तक इसरो ने कोलंबिया के उपग्रहों के अलावा संयुक्त राज्य America, United Kingdom, France, Italy, Australia, Brazil, Canada, Japan, Korea सहित जी ट्वेंटी देशों से संबंधित 200 से अधिक विदेशी उपग्रहों को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। Finland, Israel, Lithuania, Luxembourg, Malaysia, Netherland, Singapore, Spain और स्विट्जरलैंड वाणिज्यिक समझौते के तहत ऑनबोर्ड पीएसएलवी और जीएसएलवी एमके थ्री लॉन्चर थे। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कुछ हवाई अड्डों की क्षमता और वहां कर्मचारियों की संख्या बढ़ाने की योजना की समीक्षा को लेकर भारतीय विपत्तन प्राधिकरण सीआईएसएफ, नागरिक उड्डयन सुरक्षा और आव्रजन ब्यूरो के अधिकारियों के साथ गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। दोनों मंत्रियों ने प्रमुख हवाई अड्डों पर उपलब्ध विभिन्न सुविधाओं और बुनियादी ढांचों की समीक्षा की। बैठक का उद्देश्य देश में तेजी से बढ़ते घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों की गतिशीलता से उत्पन्न आवश्यकताओं पर विचार विमर्श करना था। इस बैठक में यात्रियों के त्वरित, सुरक्षित और सुविधाजनक हवाई यात्रा अनुभव के लिए मानक विकसित और उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए। गृह मंत्रालय, नागरिक उड्डयन मंत्रालय और अन्य एजेंसियों ने प्रमुख हवाई अड्डों पर सुविधाओं और बुनियादी ढांचे के विस्तार और बढ़ोतरी की दिशा में कई कदम उठाए। विंबलडन में पुरुष एकल के फाइनल में आज कार्लोस अल्कारेज का मुकाबला मौजूदा चैंपियन नोवाक जोकोविच से होगा। स्पेन के कार्लोस सेमीफाइनल में रूस के डैनिल मेदवेदेव को हराकर पहली बार विंबलडन फाइनल में पहुँचे हैं। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।